हेलो एब्रीबन कैसे हैं आप सवाईयोग की सब अच्छे होंगे तो आज हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही हार्डी प्लांट के बारे में जो आप देख पा रहे होंगे तो यह है सुदर्सन सुधर्षन एक बहुत हार्डी प्लांट है चाहे जितनी गर्मी हो चाहे जितनी बारिस हो और चाहे जितनी फ्टंड पड़े इसको कोई दिकर्णी होने वाली है अगर आपने यह एक बार लगा लिया अपने घर में तो यह अच्छे से चलने वाला पौदा है और यह ग्रीन तो इसे कुछ लोग शूब भी मानते हैं बोलते हैं कि इस लगाना काफी सूब होता है तो जिस वी रीजन से लगाें आप अपने गर में यह पौदा जरूर लगाए मैंने तो यह आप देख पा रहे हूं कि काफी टाइम पहले लगाया था बहुत पुराना पौदा यह करी पौद भी नहीं है बहुत सारे पौदे बनाई है यहां से इस तरीके से निकालता रहता है यह चोटे-चोटे निकल रहा है तो इनने कट करके आप जड़की जुरोत नहीं है बस उपर से कटिंग ले लें और इसे कहीं भी मिट्टी में दबादे और यह अच्छे से चल जाए वो इतनी जादा पानी से भरी हुए होती है कि इसके कभी भी सुरूखने का मुखा नहीं मिलता और यह हमेसा ही आपके घर में रह जाएगा अगर आप यह कहीं से ले आते हैं कि आप देखेंगे तो रोड साइड भी आप कई बार दिख जाता है यह आज पास के किसी के घर में हो तो आप इसे लाकर लगा सकते हैं अपने घर में फिर आप उससे बहुत सारे पौदे बना सकते हो तो मैंने तो ऐसे ही किया है यह एक लगाया था उससे मेंने कई सारे पौदे बनाएं कई बांट भी दिये है अभी आप देख रहे हूंगे इसमें कितने सारे पौदे ति बहुत ज्यादा greenery विखेरती हैं आप अगर लगाना चाहते हैं तो इस तरीके से बहुत खुरसूरत पौदा है यह इसे निकाल के दिखाती हूं आपको हुलाय वह इस आप भह कि देखाती है तो इसे कैसी ही मित्टी में लगा सकते हैं जो आपके पॉस हो जो नॉर्मल हमारे गार्ड़र में मित्टी निकलती है उस मिट्टी में इस तरीके से क्या करें एक छोटा साय से ले आए इस तरीके से और इससे लगा दे तो ही क्या होगा इसी तरीके का पौदा आपका बनने वाला है और इसे अगर 15-20 दिन ही पड़े रहने देंगे तो यह यहां से अपनी रूट स्टार्ट कर देगा तो इसकी आपको मैंने बता है बहुत ज्यादा कुछ सूरुद होती है जैसे कि आपके काम में आने वाला पौदा है इसकी मेडिशनल बैलू भी है कुछ-कुछ ज्यादा तो नहीं है लेकिन कई जहां आपको सूजन या दर्द हो तो वहां इसका पत्ता गरम करके माल सकते हैं तो उस है तो भी इसे जरूर लगाएं चाहें ओले भी घर जाए ना यह पौदा आपके घर से जाने माना विल्कूल भी नहीं है खाद के नाम पे मैं इसमें आप देखने हूँ इसमें मैं लगा रखा है इसमें काफी टाइम से मैं बुडाई भी नहीं करिए खाद तो पानी से ही चलता है इस तरीके से इसकी लेयर बनती है इस तरीके से इसकी लेयर होती है इसमें कोई बुडी स्टेम नहीं होती है यह गैली प्लांट है जैसे कि इस तरीके की लेयर होती है इसमें बस और कुछ नहीं होता है तो इस तरीके से जब यह पौदा हो जाता है जब शूप जा इसे कट करके कहीं लगा देंगे तो यह अच्छे से चलता रहेगा और कोई दिकत इसमें आने वाली नहीं है कोई स्प्रेय नहीं मांगता आप से कोई खाद नहीं बांगता है बस आपके घर में कोई लोग बोले कि उनके घर में एकी वार बारिस के टाइम पूल आते हैं पर चोटे पूदे में जल्दी पूल नहीं आने वाले हैं एक डेड़ साल की एज हो जाएगी उसके बाद इसमें पूल आएंगे तो यह सुदर्सन का पौदा काफी सूब है आप अपने घर में जरूर लगाएं अगर आपके पात जमीन है तो जमीन में लगाएंगे तो यह का अधर पौदा है यह मैं मैं कहूं मेरी छत पे जितने पौदे हैं ना उनसे सबसे ज़्यादा हाड़ी प्लांटी है और इसमें कोई रोग नहीं आता कोई दिक्कत नहीं आती है बस एक बार आप लगा लो फिर इसको पड़ा नहीं दो पानी दो ना दो यह चलता रहेगा त तो सुधर्शन पौदा आप जरूर लगाए अपने घन में और यह की आज की वीडियो तो मिलेंगे नए वीडियो नहीं पर किसाब तब तक अपना ध्यान रखिए और यह वाला पौदा जरूर लगाई अपने घन में तो बाई बाई